अपनी मा यानी मात्र भूमी के लिए जान नियुच्छावर कर देना नसीब की बात होती है पूरा देश इस शहादत पर फखर करता है अपने बेटी पर गुरूर तो पिता को भी होता है लेकिन दिल की गहराईनों से ऐसा सदमा लगता है कि सुद्ध भुद्ध हो देता है जैसे शहीद अजय सिंग के पिता बेवसी के आंसु बहा रहे बेटे के शव को कांधा देने के लिए कलेजा पत्थर का बनाना पड़ता है क्योंकि जिसे अपने हाथों के जूले में जूला जूला कर बलवान बनाया वो बेसुद्ध और बेगाना बनकर शव की शकल चिता पर लेटा मिलेगा ऐसा बुरा तो कोई पिता खुआप ही दिखना गवारा नहीं करेगा एक शहीद के पिता के इस ना भुला पाने वाले गम का एसास भर कर लेगा तो कलेजा चलनी होजाएगा जम्मु कश्मीर में डोडा जिले की डेसा में आतंकवादियों के साथ मुट बेड में सेना के कैप्टन समेथ चार जवान शहीद हुए हैं शहीदों में राजस्थान के जुनचुनु जिले के दो सपूत भी हैं बुहाना तहसील के भैसावत कला के जवान अजय नरू का और दुमोली गाओं के लाडले बीजेंदर सिंग दौराता भी हैं अजय सिंग के घरवालों को उनके शहादत के खबर मिली तो घर में मौत का मात में जीव भुकार मच गए पिता के आंसु रुखने का नाम नहीं ले रहे हैं घरवालों का हाल बेहाल है लेकिन हिम्मत और होसला दूनेंगे तो सीना गर्व के चोड़ा हो जाएगा अजय सिंग इस परिवार के तीसरे सदस से हैं जो देश पर खुरबान हुए है शहीद अजय सिंग के चाचा सुजान सिंग 14 दिसंबर 2021 को शहीद हुए मामा तेजपाल सिंग ने भी अपनी जान मातर भुमी को निवचावर कर दी शहीद अजय सिंग नरूका के पिता कमल सिंग नरूका भी सेना से रिटायर हुए है चाचा कायम सिंग सेना मिडल से 2022 में सम्मानित हुए बताना ये ज़रूरी है के परिवार में ही इतनी शहादतों के बावजूद बेटे को सेना में भेजना ही इस परिवार के जजबी और देश के लिए खुर्बान होने की होसले को जाहिद करता है शहीद अजय सिंग की पतनी शालू कवर के पास सेना के अधिकारियों का फोन आया कि उनके पती शहीद हो गए है जबकि आतंकियों से मुठ भेड से कुछ घंटों पहले ही शहीद अजय सिंग ने अपने घर पर फोन कर इस बात की खबर दी थी कि छुट्टी मंजूर हो गई है 28 जुलाई को वो गाउं आने वाले हैं लेकिन अब अजय आएंगे जरूर लेकिन देश के तिरंगे में लिप्टे हो गए इधर जुन्चुनू के दुमोली कला गाउं में एक लाल की शहादत से पूरा इलाका गमजदा है बेजेंद्र सिंग भी डोडा में आतंकवादियों के साथ मुठ भेड में शहीद हो गया है बेजेंद्र सिंग साल 2018 में सेना में भरती हुए थी उनके शादी 2019 में हुई थी अपने पीछे दो मासूम बच्चे छोड़ गए हैं गाउं के लाल की शहादत पर पूरा गाउं और कस्बा गम जदा है जी हम उसके लिए देखो गरवे हमारे लिए गरवे की बात है पूरे इंदुस्तान के लिए गरवे की बात है और हमारे बीच में रहा है हमारा भाई था गाउं का लाड़ला था और उसके लिए हम अंतिन संसकार की तैयारिया कर रहे हैं जगह चनित कर रहे हैं जिले को इस चीज का सबसे बड़ा गरवा है कि उन्होंने गाम समाज के लिए आज प्राणू के आवती दी हम इस चीज को बहुत बड़ा गरवा मानते हैं